प्रकर्ती ने हमें कई जीवन रक्षक ओशदियां उपहार सवरूप दी हैं, जिनके गुनों से हमें काफी लाब होता है। ऐसे ही प्रकर्तिक गुनों से भरपूर ओशदी है नौनी का फल, जिसे मौरिंडा सिट्रिफॉलिया भी कहा जाता है। आयरवेद में तो इसे आँच भी कहते हैं। ये समुद्री की नारे पर 25 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान में पाया जाता है। इस फल में 150 से अधिक पोशक्तत पाये जाती हैं। ये फल आलू के अकार की तरह होता है। और इसमें अननास की तुलना में 40 गुना एंजाइम्स की मात्रा अधिक होती है। नौनी बिटामीन B1, B2, B3, B5, B6, B12, C, D, Follet, बिटा कैरोटीन और खनीश पदार्थों जैसे केल्शियम, पोटाशियम, मेगनीशियम, आईरन और फासफोरस से भरपूर है। नौनी में एंटी अक्सिडेंट, एंटी बैक्टीरियल, एंटी इंफ्लामेट्री और एंटी रिंकल गुन पाए जाती हैं। जो हमारे शरीर में संचार पर नाली, इम्यून सिस्टम, पाचन तंत्र, बाल और तवचा के साथ कोशिकाओं को बढ़ाने में मदद करते हैं। यह एंटी एजिंग के रूप में भी काम करता है, जिससे तवचा में निखार आता है और तवचा को सुन्दर बनाए रखने में मदद मिलती हैं। आयमसी के नौनी जूस में नौनी सत, एलो वेरा सत, आवला सत, तरीकुट सत, अश्वगंदा सत, विधारी कंद सत, ब्रहम मिसत, अंगूर सत और आरो वाटर यह सब शामिल है। यह एक प्राकर्तिक डिटॉक्सी फायर है। नौनी जूस अस्वस्थ सेल्स को स्वस्थ बनाता है। यह पाचन, दमा, उच्रक्चाप, अन्यमित मासिक धर्म और अनिद्रा से पीडित लोगों के लिए बहुत लापक यह एक असरदार एंटियोक्सीडेंट के रूप में कारे करता है। यह विशेले तत्वों और परदूशन से हमारे शरीर की सुरक्षा करता है। आप आयमसी के एलो नौनी जूस का इस्तेमाल 30 मिलीलीटर नौनी जूस को 100 मिलीलीटर पानी में मिला कर सुभा खाली पेट व और जो लोग गुर्दे की समस्याओं और उच रक्षाप से पीडित हैं वे इसका सेवन करने से बचें।